जैहिन दियर स्टूडेंट्स वेलकम टू कैप्टेन बत्रा क्लासिस बच्चों आज के लेक्चर में हम लोग बहुत ही महत्पूर टॉपिक फिजिक्स का एलेक्ट्रोस्टेटिक्स लेने जा रहे हैं इलेक्ट्रोस्टेटिक्स को इस्थिर वैद्यूति की नाम से भी जाना जाता है दरसल इस पूरे चैप्टर में हम लोग चार्जेस यानि आवेसों के स्टेशनरी स्टेट में रहते हुए यानि इस्थिर अवस्था में रहते हुए जितनी भी भौतिक घटनाएं होती हैं उन का concept developed किया जाए किस तरीके से इसको हम अध्यान करें इसके पहले कि हम वास्तविक्ता में इस चैप्टर में जाएं हम यह देखना चाहेंगे कि इसकी भूमिका क्या है इसको हम पढ़ने के पहले कुछ एक ऐसी बाते हैं जो पहले से हमें पता हैं बच्चों आपने gravity तो करस्ण पढ़ा होगा और गुरुत्वी छेत्र से भी परचीत होंगे निश्ची तोर पर तो जब आप गुरुत्वा करस्ण पढ़ रहे थे उसी दवरान आपको इसकी भूमिका मिल गई है मैं इसको आपके समक्ष फिर से ले आना चाहूंगा देखिए आपने यह आप साम हैं जो एक एपल ट्री के नीचे बैठे हुए हैं और देखिए इनके सर पर यह सेव गिरा तो पहली दफ़े इन्होंने इस बारे में विचार किया कि आखिर यह कौन सी चीज है जो सेव को नीचे ले आ रही है कोई चीज उपर क्यों नीचे ली जाती है तो इस पर इन्हों कुछ ऐसी बात है जो उर्थ में है और उर्थ स्वाम चीजों को अपनी और खीचती है यानि प्रिथवी अपनी और तमाम चीजों को खीचती है इस कारण से इन्होंने इसका बध्यन किया व्यापक रूप से तो यह पाया कि अर्थ तमाम प्लेनेटरी सिस्टम जो भी है व आपके सामने ये देखे एक पिक दीख रही होगी जिसमें ये अर्थ है और इस अर्थ को और ये सामने इसके मून है यानि चंद्रमा है और ये प्रिथवी है जो कि आपस में एक दूसरे से आर दूरी पर है कितने दूरी पर है आर दूरी परिस्थित है और इनके मद्य एक फ मून अर्थ को अपनी और एक दूसरे को किस फोर्स से खीच रहा है? इस फोर्स से खीच रहा है, यह बात आपको पता है, लेकिन इसकी चर्चा करना बहुत ज़रूरी है, इस ग्रेविटेशनल फोर्स को दो प्लेनेटरी सिस्टम के बीच में जो काम करने हैं, चाहे वो अर्थ मून हो, चाहे सोलर सिस्टम का कोई भी दो प्लेनेट हो, उनके बीच में यह फोर्स काम करता है, और यह फोर्स बताता है कि वो जो है दोनों के मासेज के प्रड़क्ट के डारेक्टी प्रपोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर्पोर् में नहीं होना चाहिए। आप ये पूरा का पूरा जो भी उनिवर्स देख रहा है। या जी तनी भी फिनामीनास पड़ रहा है जो जो आप देख सकते हैं, जिसमें मास ही नहीं है, उसमें कुछ भी आप एध्यान नहीं कर सकते हैं, मासलेस चीज का कोई एध्यान हो सकता है, नहीं हो सकता है, तो मास के अंदर कुछ खास प्रापर्टी है बच्चों, और वो क्या प्रापर्टी है, जैसे किसी भी चीज मास हो करता है यानि उस पर एक force काम करता है जो पहले वाला mass उस पर apply करता है और वह force कैसा होता है हमेशा attractive in nature होता है यह बात हम लोग जान चुके हैं और एक law जो हम लोगों ने stabilize किया जो Newton सहाब ने इस चीज़ को पाया और वो यह पाया कि वो force actually उन दोनों message के product के directly proportional और उनके beach के distance के square के universally proportional है जिसे हम लोग inverse square law भी कहते हैं क्या कहते हैं inverse square law इसके नाम से जानते हैं बच्चो क्यों क्योंकि यहाँ पर जो इन दोनों के distance है उन distance के square के universally proportional है अब बच्चो ये चीज तो हम लोगों को पता थी इस पर आधारित आगे के जो देखेंगे कि इसका यूज है आगे चलकर आप देखेंगे चलिए यह इफेक्ट तो जो है नूटन साहब ने देख लिया हम लोगों के जीवनकाल में हम लोग तमाम चीजे देखते हैं लेकिन उस पर ध्यान नहीं के दिल करते कि आखिर उसके पिछे सिध्धांत क्या काम कर जो भी फिजिक्स में जितने भी लॉज हैं सब नेचूरल लॉज हैं नेचूरल लॉज का मतलब ऐसे नियम जो प्रकीति में आल्रेडी काम कर रहे हैं बस हमें उनका रहस्योत घाटन करना होता है यानि यह सिध्धांत कोई बनाता नहीं है यह सिध्धांत आल्रेडी होते ह हम उसके पीछे जा करके उसको प्राव्ट करते हैं कि कैसे काम कर रहा है देखि कितनी खास बात यह है कि हम लोग अपनी तरफ से कोई नियम नहीं बनाने जा रहे हैं जैसा कि जादा तरभी ध्यारती सोचते हैं कि न्यूटन ने बना ऐसा नहीं यह रूल काम करता है और जब रहे हैं तब इसके पहले से जब से यह पूरा का पूरा आपका ब्रह्मान है तब से यह नियम काम कर रहे हैं आगे बढ़ते हैं अब आईए देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ है कि फिक्स दिखाई दे रहे हैं दैनिक जीवन में ऐसा भी आपने देखा होगा हां अकसर ऐसा होता है यहाँ पर यह जो है एक बच्ची है यह जो है गुबारा अपने सर पर उपर ले गई और यह देखिए बाल उससे चिपक गए और यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि दो आपजेक्स एक दूसरे को ऐसे रिपेल कर रहे हैं यानि आप दैनिक जीवन में इस प्रकार की घटनाएं देखते हैं यह क्या बतलाती हैं जरूर कुछ न कुछ ऐसी बाते हैं जो दो वस्तूओं को आपस में या तो खीच लेती हैं या धकेल देती हैं यहाँ देख सकते हैं धक्का मिल रहा है और यहाँ पर जो है खिचा उत्पन हो रहा है और यह देख इसकी वज़े से जो gravitational force होता है वो universal gravitational lock of follow करना चाहिए तो इस तरीके की जितनी भी घटनाएं हैं जो भी हम लोग देखते हैं examples हम लोग कुछ देख लेते हैं electrostatic forces जहां भी काम करते हैं बच्चो daily life में आईए हम लोग और कुछ हुदाहरन से उसको समझने की कोसिस करते हैं जैसे देखिए यह plastic rod है जो wool से रगड़ी गई है अब आप देख सकते हैं कि यह इसका perpendicular है और यह दूसरी glass rod है जो कि silk से रगड़ी गई है जब यह इसको बच्चो इसकी और ले आया जाता है तो देखते हैं कि इसमें खिचाओध पन हो जाता है यह एक दूसरे को खीचती है तो यह घटना भी आप देख सकते हैं कि इस तरीके की होती है और दैनिक जीवन में हम लोगों को देखने को मिलती है अच्छा दूसरी बात देखिए यहां आपने देखा होगा हम लोगों के common life में experience करने को हम लोगों को मिलता है यह आप बिजली का चमकतना देख रहे हैं बादल में जो है जब कभी इस तरीके से घटना होती तो आवाज भी आती है और बिजली भी आती है रोशनी भी आती है क्या कभी आपने सोचा है कि यह इस तरीके की बिजली क्यों पन होती है तो मैं आपको बताता हूँ बच्चो जब दो बादल आपस में रगर खाते हैं ठीक है एक बादल जब ये बादल इसके उपर है और दूसरा बादल इसके नीचे है जब एक दूसरे से रगर खाते हैं तो रगर खाते हैं तो ये उपर वाला जो इसका क्लाउड है उसमें पास है जब टकराते हैं बहुत तेजी के साथ तो इसमें इलेट्रिकल डिस्चार्ज पैदा होता और इतना जादा कभी कभी हो जाता है बच्चों कि यह पूरा का पूरा है वी निगेटिव इलेक्ट्रिक चार्ज जो है सीधे ग्राउंड पर फ्लो कर जाता है जिसे कहते हैं करते हैं पहले हम लोग इफेक्ट देखते हैं हम लोग सभी धर्ती पर कोई चीज देखे रखिए उपर रख दीजे अगर जड़ा सभी दिस बैलेंस नीचे गिर जाएगी कोई चीज ऊपर फेकिए नीचे आ जाएगी यह सब पहले ही हो जाता है लेकिन इसके कारण में जा बालों से रगड करके लीजिए और छोटे-छोटे कागज के टुकड़े आप यह देख सकते हैं यह कंगी यहाँ पे उपर है अभी नहीं खीचरी जब यह नजदीक लाओ के तभी खीचेगी तो उसके बाद इसमें खीचाओत पन हो जाता है यह भी हम लोगों के डेली ला लेकिन बच्चों यह बात समझने की है कि आखिर यह घटनाएं क्यों हो रही है अब वही बात यहाँ पर भी आती है जैसा कि न्यूटन साहब ने देखा था कि आखिर सेब उनके सर पर गीरा तो उसका कारण क्या था ग्रेटेशनल फोर्स यह तो कारण था तो इस प्रकार क कि घटनाओं में क्या कारण मौजूद हो सकता है अब इसका हम लोग अध्यान करने जा रहे हैं लेकिन इस चीज को हम लोग अध्यान करने के लिए सबसे पहले ये समझने की कोशिस करते हैं कि कोई भी हम लोग सबस्टेंस लेते हैं कोई भी हम लोग पधार्थ लेते हैं भाई है तो दो आपजेट के बीच में ही हो रहा है चाहे ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा हो चाहे इस तरीके के forces काम कर रहे हम होता तो 2 masses के बीच में ही है तो इन दोनों में क्या अंतर है और कौन सा इसा कारण है जो इस तरीके के forces के लिए जिमेदार है तो इसको अध्यन करने के लिए बच्चो हम लोग बहुत ही बेथरीन तरीके से इस बात को समझते हैं, तो इसको जानते हैं कि कोई भी पदार्थ, कोई भी सबस्टेंस कैसे मिलकर बना होता है बचो, अगर कोई भी आप सबस्टेंस ले लीजिए, तो वह सबस्टेंस यानि पदार्थ कैसे मिलकर किसे बनता है, वो बनता है बेटा, तमाम मालिकूल्स होते ह हर मालिकुल में एटम होते हैं और एटम के अंदर क्या होते बच्चों एटम के अंदर होता है नूकलियस और नूकलियस के अंदर बच्चों होता है प्रोटान और नूट्रान देख सकते हैं प्रोटान है नूट्रान है आईस के बाहर क्या होता है इलेक्ट्रान ये बात तो स हैं और इन सभी के मासेज भी होते हैं और यह सब मासेज कैसे होते हैं बच्चों इन सब का मास बहुत ही छोटा होता है जैसे अगर मास आप इलेक्ट्रान की बात करें तो यह मात्र है 9.8 इन्टो 10 पार माइनस 31 केजी इस वेरी वेरी समाल समझ लीजे एक केजी तो आप समझी रहोंगे और एक कीलो का एक के आगे 31 जीरो लगाकर डिविजन कर दिया जाये तो इतना छोटा मास यह मतलब आखों से नहीं दिखाई देता इलेक्ट्रान आप देख सकते प्रोट्रान इसमाली समाल बहुत ही छोटे हैं अब मास आफ प्रोट्रान मास आफ न्यूट्रान में केवल आर्डर देखिए 10 की घात माइनस 27 यानि इसका 10,000 गुना ज्यादा है लेकिन इसका 10,000 टाइम ज्यादा होने के बावजूद भी बहुत छोटा है बच्चों इन में भी मासेज हैं ये बात तो तहा है कि इन में भी मासेज है और हम लोगों ने जाना है कि जब भी दो अबजेक्स में मास होता है तो अगर उन में मास है तो निश्चित तोर पर उनके बीच में ग्रिविटेशनल फोर्स काम करेगा अगर वो एक दूसरे से इतना नजदिक आए कि एक फिल्ड जितनी दूर तक है बस उहीं तक काम करेगा आपने पढ़ा भी होगा इसकेफ विलास्टी पढ़ाए की नहीं पढ़ा इसकेफ विलश्चित से किसी भी पार्टिक्ल को फेक दिया जाए तो ये अर्थ की gravitational field से बाहर चली जाएगी और जब किसी के gravitational field से कोई object बाहर चला जाएगे तो वहाँ पे gravitational pull काम नहीं करेगा इसी प्रकार से electrostatic forces में भी हर particle का अपना एक field होगा तो हम लोग अध्यान करने जा रहे हैं बच्चों जो अभी-अभी हम लोगों ने पढ़ा था वो क्या था universal gravitational force या universal gravitational law कह लिजे यहाँ पर आपके सामने वह चीज लिखी हुई है मैं यहाँ पर इसको इसलिए discuss कर रहा हूं बच्चों कि हम अध्यान करना चाहते cause of extra force between fundamental particles other than gravitational force हम लोगों का अध्यान वस्तु यह है कि जो यह fundamental particle है proton है neutron है इनके बीच में gravitational force तो काम कर रही गा है लेकिन कुछ extra force भी काम करता है और उसी के कारण हम लोगों को यह charge का concept मिलता है अब मैं इसके बारे में यहाँ बताने जा रहा हूं कि देखे यह force तो दो मासे के बीच में काम करता है जैसा कि आपके सामने यहाँ दिखाई दे रहा है है लेकिन अगर मैं दो proton की बात करूँ या दो electron की बात करूँ जैसे उदाहरण के लिए हम लोग अगर एक electron ले और दूसरा electron इससे one centimeter की दूरी पर रख दें तो चुकि electron में मास होता है तो अगर electron में मास है तो एक दूसरे को वह universal force universal gravitational lag के जो force का जो है जो value है उसमें अगर रखें या इसकी वैलू देखिए तो यह value कितनी हा रही 5.5 इंटो 10 पर माइनस 67 newton माइनस 67 newton सोच लीजे बहुत ही कम force है यानि एक electron बच्चो एक electron दूसरे electron को एक electron दूसरे electron को खीच सकता है और बलकि खीचता है और वह कितना force होता है 5.5 इंटो 10 पर माइनस 67 newton से खीचता है और यह कौन सा force है gravitational force है लेकिन बच्चो यह देखा गया वाकई में प्रयोग के द्वारा कि दो electron एक दूसरे को धक्का देते हैं और धक्का देने वाली घटना दिखाई देती है खीचने वाली घटना नहीं दिखाई देती है यह क्यों तो होता ही है वह तो gravitational force का concept है लेकिन यह दूसरे को धक्का दे रहे होते हैं अब आप मुझे बताइए क्या यह gravitational force हो सकता है क्या gravitational force कभी भी दो message में ऐसे भी हो सकते है जो एक दूसरे को धक्का दे दे नहीं हो सकता है न क्योंकि gravitational force हमें इसा कैसा होता है attractive होता है तो ऐसा क्यों क्यों यह एक दूसरे को repel कर रहे हैं निश्ची तोर पर यह gravitational force नहीं हो सकते और यह देखा गया बच्चों कि अगर एक ही centimeter पर एक electron दूसरे electron को separate करके रख दिया जाए तो यह एक दूसरे को 2.3 into 10 to the power minus 24 यानि अब की जो force काम कर रहा है वो है 2.3 into 10 to the power minus 24 Newton और जब की पहले वाला था 10 की power minus 67 Newton 5.5 into 10 to the power minus अब आप सोच लिजे कि gravitational force जो है यह कितना कम है बहुत कम है और यह repulsive force बहुत जादा है उन्हीं electrons की बीच में तो आप भी जानते हैं net force किदर काम करेगा अगर दो व्यक्ति एक दूसरे को मान लो खीच भी रहों और धक्का उनको उनके उपर लग रहा हो और धक्का जादा लग रहा हो एक दूसरे को धकेलने वाला और खीचाव कम हो तो कौन सा प्रभावी होगा धक्के वाला इसलिए दिखाई क्या देता है इनके बीच में रिपल्सन में यह बात बिलकुल असपस्त हो गया कि प्रतिकरशनल बल है यह एक्स्टा फोर्स है और यह एक्स्टा फोर्स किस कारण से है यह बात समझना है यहां इसी बात को समझना है जैसे gravitational pool काम कर रहा है वैसे ही इस तरीके का जो force है वो भी काम कर रहा है यह जो extra force है इसी को हम लोग electric force कहते हैं यानि कहने का मतलब this extra force is called as electric force यही electric force है ध्यान दीजिये term इसी को हम लोग वैद्यूत बल कहते हैं ठीक और वैद्यूत बल अगर दो पिंड में काम कर रहे हो तो confirm है कि उनमें अगर attraction है तो आप doubt कर सकते हैं लेकिन repulsion है 100% हुआ है दो मासेश के बीच में अगर repulsive force काम कर रहा हो बच्चो तो निश्चित तोर पर आपका electric force होगा अब विशाय आता है कि यह electric force बहुत ज्यादा है gravitational force की तुलना में और खास बात क्या हम लोगों को समझनी च जो यह electric force है निश्चित तोर पर उन इलेक्ट्रांस में कुछ अतिरिक्त गुण होंगे जिसकी वज़ए से पैदा हुए होंगे मास की वज़ए से तो नहीं हो सकता मतलब मास की वज़ए से अगर आप सोच रहे हैं तब तो केवल gravitational force ही सो सकते हैं मास के तो है ही मास तो रहे कारण जिसकी वज़ए से होता है उसी को हम लोग charge कहते हैं यानि charge क्या है बच्चों चार्ज क्या है आवेश क्या है अपने दिमाग में बैठा लीजिए आवेश वह गुण है किसी भी पिंड का जिसकी वज़ह से उन दोनों के मध एक अतिरिक्त बल काम करता है जो गुर्त्वी बल नहीं है और वह गुण ही आवेश कहलाता है यानि charge is the fundamental property of anybody having certain mass due to which electrical forces are applied इसलिए हर मास में ही एक गुण हो सकता है अगर किसी भी charge की वाट आप करते हैं तो charge mass की property है निश्चित तोर पर charge होने के लिए mass होना ज़रूरी है लेकिन आगे चलकर हम चरचा करेंगे तो आप पाएंगे कि mass होने से charge मतलब charge है तो mass तो निश्चित तोर पर होगा बिना mass के charge नहीं होता लेकिन mass अगर है जखरूरी बीच में देखें बच्चों दोप्रोटान के बीच में अगर देखे तो उनके बीच में Сब्सेल फोर्स की बात करें बच्चों इसका मास बताओ ज्यादा है कि नहीं मास आफ मास आफ प्रोटान अगर आप लेते हो एक मास आफ प्रोटान और यह मास आफ प्रोटान मास आफ प्रोटान इस ग्रेटर दैन मास आफ इलेक्टान की नहीं बताइए तो अगर फोर्स दो प्रोट корrcional force अगर मैं तो से यह पूछा हूं कि दो बीच में gravitational external force जादा होगा कि दो एलेक्टरान के बीच में तो आपकी इसका जादा होगा आपने पढ़ रख़ा ए जाधा है तो मास का प्रोड़क्ट भी बहुत ज़्यादा होगा इसलिए फोर्स भी ग्रेविटेस्नल फोर्स मास प्रोटान के बीच में ज़्यादा होगा वनस्पत इलेक्ट्रान के लेकिन खास बात यहाँ यह है कि यह जो फोर्स है जो रिपल्सिव फोर्स है भाई यह तो 2.3 इंटू 10 ट्रीज पावर माइनस 24 न्यूटन ही है जो एक अतिरिक्त बल्थाजी से इलेक्ट्रिक फोर्स हम कह सकते हैं या फिलेक्ट्रिक मान लीजिए अभी के लिए तो दो प्रोट्रान के बीच में भी उतना ही धक्का काम कर रहा है और दो इलेक्ट्रान के बीच में भी उतना ही रिपेलिंग फोर्स काम कर रहा है इसका मतलब यह मास पर डिपेंडेंट नहीं है यानि एलेक्ट्रिक फोर्सेज आर नाट डिपेंडेंट आन दी मासेज उतना ही आवेश उस पर होगा, क्यों, क्योंकि आवेश के कारण ही फोर्स उत्पन हो रहा है, जब दूरी समान है, ठीक है, और जो है फोर्स समान है, तो निश्चित तोर पर आवेश से ही उत्पन है, और आवेश से अगर उत्पन है, तो फोर्स उतना ही क्यों दे रहा है, अ अब हम आगे बरते हैं अगर हम proton और electron को ले लें तो देखिए भाई proton और electron जब रख दिये तो ये एक दूसरे को attract करने लगे और ये attractive force काम कराई से कहते हैं electrostatic attraction अब बच्चों electrostatic attraction ये जब आया क्यों electrostatic कर रहे हैं अब आप सोच सकते हैं कि भाई ये gravitational पूल की वजह से भी तो हो सकता है लेकिन नहीं इसकी value भी उतनी ही है यानि ये जो extra force है ये electric कह लिजी एक सेकेंड के लिए ये भी उतना ही पाया गया 2.4 into 10 to the power minus 24 newton यानि कहने का मतलब है 2 proton के 2 electron को देखा जाए तो रिपेल भी उतनी ही force से करेंगे अगर distances 1 cm की है तभी या equal distance हों तो equal force है यानि कहने का मतलब 2 electron अगर परसपर एक दूसरे से 1 cm की दूरी पर है तो भी उनके बीच में repulsive force इतना दो proton अगर एक दूसरे से 1 cm की दूरी पर है तो भी repulsive force इतना और अगर एक proton एक electron आपस में 1 cm की distance पर रख दिये जाए तो electrostatic force और भी attractive nature का उतना ही यानि repulsive भी उतना attractive भी उतना इसका मतलब क्या हुआ कि ये दोनों charges जो भी है इनमें भी फर्क है किस बात का फर्क है यह confirm है कि proton proton electron electron एक नेचर के हैं दोनों में charges भी same है लेकिन value same होने के अलावा इनमें प्रकित भी परीत है यानि कहने का मतलब यह है कि force attractive है repulsive नहीं है और charge जो है जो electron और proton पे है वह same strength के हैं लेकिन opposite nature के हैं भी परीत प्रकित के हैं और इस कारण से हम यह स्पस्ठ करते हैं कि आवेस दो तरीके के होते हैं और दोनों का नेचर अलग-अलग होता है एक आवेस को हम लोग अपनी सुविधा के लिए plus और दूसरे को minus ले लेते हैं यह convention है बच्चों लेकिन देखिए यह convention अपनी मर्जी से लिया गया convention है हम लोग proton को plus और electron को minus मान लेते हैं ऐसा मानने के पीछे हम लोगों का सिर्फ इतना ही उद्देश है कि यह दोनों प्रकित में भी परित हैं ऐसा इसका कत्ता ही मतलब नहीं है कि proton में ज्यादा होता है आवेस या चार्ण और electron में कम होता है ऐसा कत्ता ही नहीं है purely conventional है बच्चों value सेम ही हो है जैसे मान लो इसको plus 2 इसको minus 2 अगर मैं आप से कहूं plus 2 और minus 2 में minus और plus क्या relative दिखाता है एक दूसरे के विद्रिस्पेक्ट में यह तो दोनों का अगर कह जिए माडूलस कह जिए तो सेम ही आएगा ना वो कितना होगा टू होगा यानि प्लस ही माइनस ही में आवेस तो समान ही माना जाएगा प्रकित में भी प्रित माना जाएगा यह नहीं कभी आप कहिएगा कि इलेक्ट्रान में जो है माइनस में होता है और प्रोटान में ज़्यादा होता है तो यह बात यहां कही जा रही है कि as we have seen हम लोगों ने देखा कि जो एलेक्ट्रिकल फोर्सेज हैं प्रोटान के उतना जितना इलेक्ट्रान के बीच में हैं और सेपरेशन सेम हो कि हम इनमें से एक को पाजटिव और एक को निगेटिव ले ले और यानि सेच्छा से हमने प्रोटान में धनात्म कावेस मान लिया है और इलेक्टान में धनात्म कावेस मान लिया है ठीक यह बात हम आपको चर्चा कर चुके हैं तो यह बात आपके दिमाग में होनी चाहिए क कि इसके पीछे का कारण क्या है आप AWS की प्रकिती तो प्लस माइनस जानते हैं अब eigenlijk हमने यह बताया किई AWS किसली आते हैं तो AWS की मास प्रापर्टी है ठीक, और AWS के कारण ही फिर ऐलेक्ट्रno स्टेटिक फोर्सेट काम करते हैं अब बच्चों कुछ और बात हैं यह आवेस कैसे ना पा जाए देखिए आवेस या चार्ज किसी भी मैटर की intrinsic property होते हैं जैसे हम हम ही आप से पूछें कि क्या बताईए मास कैसे develop हुआ तो आपके दिमाग में question mark आ गया ना है इसका उत्तर आप पस हो तो बताईएगा मास कैसे develop हुआ तो इसलिए मास से सब चीज डिवलब हुआ मास कैसे develop हुए यह scientist खोज रहे है ठीक अब खोज लेंगे तो पता चलेगा आपको भी मालूं चल जाएगा हमको भी मालूं चल जाएगा लेकिन मास की वज़़े से चार्ज आता है ये बात सही है चार्ज की बात करेंगे तो चार्ज मास की वज़े से आता है लेकिन चार्ज भी एक intrinsic property कहने का मतलब यह है कि इसके बारे में आप किसी particular substance के बारे में यह नहीं बता सकते हैं उसमें कितना चार्ज है यह ऐसी कोई चीज नहीं होती है चार्ज जो current develop होता है तो basic बात आपको तो पता ही होगी कि जब किसी भी धारा वाहितार यानि कहने का मतलब क्या है कि current carrying conductor में जब charge flow करता है उसी को current कहते हैं बच्चों और charge क्या होता है चार्ज इसकोई स्टू current इन्टू टाइम या कह लिजे current इसकोई स्टू rate फ्लो आप चार्ज यानि आई इसकोई स्टू क्यू बाई टी यह भी कहते हैं या ठीक है इस आधार पर अगर किसी भी देखिये कंडेक्टर में चार्ज फ्लो करें ठीक और यह फ्लो कर रहें एक रेट से तो किसी पर्टिकुलर क्रास सेक्षनल एरिया से जितने चार्ज फ्लो कर जाते हैं विदीन सेकेंड वही हमारा जो है current होता है इसी आधार पर अगर चार्ज को देखा जाए तो its current into time अब बच्चो अगर इसका dimensional फार्मूला देखें तो यह तीनों fundamental quantity है तीनों मूल रासियां है की नहीं है भाई आवेस धारा एम समय तो इसका fundamental dimensional फार्मूला यह होगा q is equals to 80 होगा की नहीं होगा अगर हमसे कोई पूछ बतायाँ किfilm करते हैं कि अगर इसके अंदर हम लोगक एक ampire की kurhend कितने ampire की kurhend एक ampire की kurhend एक second तक फspeed कर आदे तो इसका multiple कितना हो जाएगा one into one is one one ampire second कि हो जाएगा इसका unit है और यही one ampire seconds यह q की value हो जाएगी तो क्यों कितना हो जागा एक ampere in two seconds और इसी को हम कहेंगे one coulomb क्या कहेंगे one coulomb तो बच्चों यहाँ पर यही बताया गया कि एक coulomb वह आवेस है आवेस की वह मात्रा है जो किसी भी wire में एक second में फ्रो कर जाती है यह जो उसके अंदर current बहने वाली जो धारा है one ampere की हो और इसी कारण से one coulomb one ampere into one second कहलाता है इसके अलावा इसकी छोटी unit भी है जैसे मानलों cgs system में अगर हम बात करें तो cgs system में यह आपका one coulomb होता है three into ten ट्रजपावर nine stat coulomb इसे cgs system में stat coulomb भी कहते हैं इसके बात आप जानते हैं तो इसको आप ध्यान रखेंगे अब हम लोग इसके आगे बढ़ते हैं देखिए अब बात यह आती है कि जो आवेस है अगर दो वस्तूओं में आवेस का आदान प्रदान होता है आपने देखा कि दो वस्तूओं में आवेस एक दूसरे से ट्रांसफर हो सकते हैं यह आपने देखा तो अगर जो है आवेस यानि जिसे कहते हैं हम लोग कि अगर इनके बीच में आवेस का आदान प्रदान हो तो यह एक बात जान लें कि जब एक पर्टिकूलर आपजेक्ट से दूसरे आपजेक्ट में हम लोग देखते हैं कि इलेक्टरान का ट्रांसफर होता है तो electron की संख्या हमेशा आप बताओ बच्चो एक electron, दो electron, तीन electron, चार electron ऐसे ही फ्लो करेगा कि देड़ electron, धाई electron, साड़े तीन electron जाएगा electron तो एक fixed quantity है ना यानि कहने का मतलब है discrete number है ना जिसे हम लोग संख्या में गिनेंगे जितने electron transfer होते है उतना ही दूसरे वाले atom पर या दूसरे वाले substance पर उतना ही रिनात्मक आवेस और जितने electron पहले से जाते है उतना ही धनात्मक आवेस आ जाता है यह बात आपको मालू होनी चाहिए इसी को कहते है charges quantized जब एक भौतिक रास में जो भी मान है discrete है अनी count करने वाले हैं और counting numbers में ही वह value grant करें तो उसी को quantized बोलते हैं बच्चों समझगे कि नहीं जैसे आप अगर मानिजे आम खरीदने जा रहे हैं तो आम कितना ले आएंगे एक आम दो आम तीन आम चार आम साड़े चार आम तो नहीं ले आएंगे अगर 4.5 हो गया तो यह है quantized नहीं कहा गया है quantized वह ही है जो integral multiple है इस कारण से e के जीतने भी integral multiple है यानि e का मतलब आवे minus में है अगर किसी को मिला है तो minus में किसी ने दिया है तो plus में यही count होगा ना तो यहां पर यह दिखाए गया जैसे यह balls का एक series दिखा दिया गया इस प्रकार से बच्चों कि एक बाल दो बाल तीन बाल चार बार इस तरीके से एसे electron मान लिया जा इसको तो हम अगर हम किसी को देंगे तो ऐसे ही transfer करेंगे इसी को करते हैं charge is quantizing that means when a charge is given to any other body then it is in the integral multiples अब देखिए यह कूलम सहाब है ठीक है अगस्तिन कूलम इन्हों ने क्या काम किया जैसे Newton सहाब ने gravity की खोज की और उन्हें ने पाया कि दो masses के बीच में जो gravitational force काम करता है उन दोनों masses के product के proportional तथ उनके बीच की distance के square के universally proportional है उसी प्रकार से इन सहाब ने यह तो तमाम घटनाय हो रही थी हाँ वैदुत बल जो लग रहे थे उनके मान की गड़ना करने के लिए एक इन्हों ने अपना एक इलेक्ट्रिस्कोप बनाया था बच्चो एक टार्सन एबल टाइप का बनाया था जो इनका actual प्रेयोग था वो उसी पराधारी था और उसमें इन्होंने यह प्रेयोग किया तो पाया कि अगर दो stationary charges यानी Q1 और Q2 को आपस में R distance पर रख दिया जाए कितनी दूरी पर रख दिया जाए आर दूरी पर रख दिया जाए तो यह पाया गया कि यह बल जो है attraction भी हो सकता है repulsion भी हो सकता है ध्यान दियेगा gravitational force के वल attraction attractive होता है लेकिन electrostatic force attractive और repulsive दोनों nature के हो सकते हैं और इनके बीच का जो बल है यह कैसे काम करता है यह बल उन दोनों के आवेसों के परिमार के गु वर्ग के वितक्रमानुपाती होता है और इन दोनों को combine कर दीजे तो यह rule बन गया क्या यह नियम आप बताएं बच्चो क्या यह नियम जो आप अभी पढ़ रहे हैं क्या यह नियम आपने अभी देखिए इसके पहले यह इसमें पाया था जो gravitational force का जो काम है वह देखिए क क्या यह नियम इसी प्रकार का नहीं है यानि यह inverse square ला नहीं है अगर मैं यहाँ पर q1 यहाँ पर q2 कर दूं अगर इस पर आवेस q1 कर दूं इस पर आवेस q2 कर दूं बच्चों इनकी दूरी को r से replace कर दूं क्या यही formula जो आपका है बस जो universal gravitational constant g है वहाँ पर electrostatic constant k लग ज आपको समझ में आ गया कि यह नियम और आपका electrostatic force का नियम देखने में एक जैसा हैो का म करने में इक जैसा है फर्क यह है कि electrostatic forces दो charges के बीच में काम करते हैं जब कि gravitational force दो masses के बीच में काम करता है नियम एक ही तरीके का होता है और इस कारण से कभी अगर exam में आपको यह पूछ लिया जाए कि जो universal जो आपका coolam का नियम है वह किस नियम पर का analogy है या किस नियम के समतुल्य है तो आप सीधे बोलेंगे कि यह नियम universal gravitational force के समतुल्य है बच्चों और इस कारण से इसका नियम इस तरह से काम करता है अब यह विशय आता है कि यह जो k है वह क्या है तो k के लिए जो है experimental verification किया गया और यह पाया गया कि जो k कामान है 1 upon 4 pi epsilon nat होता है जिसकी value होती है 9 into 10 to the power 9 ठीक है और इसका unit होता है newton meter square upon coolam square कैसे निकाल सकते हैं भाई देखिए यह k कामान निकालना है तो dimensional formula पढ़े होंगे आप इसको लिख सकते है f r square upon q square अब आप बताईए f किस में नापोगे newton में तो यह रहा newton r किस में नापोगे meter में 13 meter का square r square और नीचे क्या है q square क्यों किस में नापोगे coulomb में तो upon coulomb square तो इसलिए बच्चो इसका यह unit है हाँ यह SI unit है और epsilon nat को कहते हैं बच्चो permittivity of free space यानि निर्वात की वैद्धूत सिल्ता बच्चो देखिए निर्वात की वैद्धूत सिल्ता के विशे में हम detail में आपको अगले lecture में बताएंगे लेकिन बेस यह बता दे कि जब दो आवेसो के बीच में देखिए यहाँ पर हमने बनाया है प्रतिकरसन बर लगाया ठीक है क्यों लिया इसको repelling force इसलिए अभी ले लिया है क्योंकि repelling force confirmative electrostatic force होते हैं आप देखिए एक charge यह है एक charge यह है अगर दोनों का charge same nature का है जैसे यह plus plus हो तब भी माइनस माइनस हो तब भी इनके 20 की जो दूरी है वो आर से दिखाई गई है और यह force है दोनों force equal होते हैं और यह भी बता दूं यह newton के थर्ड नियम का भी पालन करते हैं इस बात को आप ध्यान दे न्यूटन का तीसरा नियम काम करता है अगर कभी जाम यह पूछ लिया ज है ऐसा नहीं कोई चार्च छोटा है कोई चार्च बड़ा है तो एक दूसरी पर जादा धक्का मार देगा बड़ा वाला दूसरे वाले पर ऐसा नहीं है दोनों equal force काम करते हैं और इसमें अगर माल लिजे नेचर एक कपला से दूसरे का माइनस है तो बिलकुल attractive हो जाएगा तो यह बात आप लोगों ने आज पढ़ ली तो इसको जो है बच्चो आगे के lecture में हम लोग यह देखेंगे कि कैसे यह काम करता है अभी तो आपने देख लिया कि भाई यह बल काम करता है लेकिन यह बल काम क्यों करता है क्यों एक आवेस दूसरे आवेस को खीचता है और वैद्दू छेत्र के अलामा हम यह देखेंगे कि उस वैद्दू छेत्र की पिवरता क्या है का ऐसे दो आवेश एक दूसरे को प्रभावित करते हैं जैसा जनरली आप लोग जोसते हो कि Q1 Q2 एक दूसरे खीच लेगा Q2 Q1 ऐसा नहीं होता है इस बात को आप ध्यान दे ए Electric Field क्या होता है यानि वैद्दू छेत्र की से कहते हैं और वैद्दू छेत्र की तीवरता क्या है और इसी को कैलकुलेट करेंगे वैद्दू विभाव क्या है यानि Electric Potential क्या है तमाम चीजें आप लोगों से चर्चा करेंगे और आवेश के वितरण के बारे में भी बात करे जाहिं